अपने परिवार के बारे में ज़रा हमें बताएं।
माँ बाप तो मेरे बढ़िया हैं।
तो रवि, मेरा सबसे पहले तो सवाल आपसे यही है कि आप यूपी में प्रतापगढ़ से प्रतापगढ़ में पैदा हुए, उसके बाद आपका सफ़र कैसा रहा, आप दिल्ली और मुंबई तक कैसे पहुंचे, वो हमारे दर्शकों को बताइए।
बहुत गर्मी थी ट्रेन में, बहुत। <laughs> जब मैं आया तो रिजर्वेशन हम लोग का था, हम बहुत गरीब थे। जो बोगी होती ना उसमें भी हमको जगह नहीं मिली। तो जो आज के टाइम पे तो उसको वॉशरूम कहते हैं, पहले लेटरिन बोलते थे, उसी में हम लोग घुस के आए, बहुत तकलीफ़ में आए। लेकिन जब पहुंच गए दिल्ली तब हमने बाहर जाके किया वॉशरूम, क्योंकि हम वॉशरूम में ही थे, हम उसको नहीं गंदा कर सकते थे। बहुत टफ सिचुएशन थी आने की। ट्रेन से आए हम लोग, उसका सवाल का जवाब ये है। और सफ़र बेकार रहा।
सफ़र बेकार रहा। और दिल्ली में आके फिर कैसे, मतलब अपने परिवार के बारे में ज़रा हमें बताएं, माता पिता, भाई बहन कौन कौन है?
माँ बाप तो मेरे बढ़िया हैं। भाई मेरा बहुत थोड़ा सा ठीक नटखट है। और दिल्ली जब आया मैं तो मैंने एक चीज़ देखी कि मेट्रो बहुत बढ़िया चीज़ चल रही है यहाँ पे। दरवाजे अपने आप बंद हो रहे हैं। दरवाजे, जो आदमी रिक्शा पे कभी नहीं बैठा हो मेट्रो पे भी आसानी से नहीं बैठ सकता था, क्योंकि मुझे बाद में पता चला कि टिकट वगैरह लेनी पड़ती। एक तो मेरे को मेट्रो देखने के लिए पटरी से मैं जा रहा था, तो उन्होंने वहाँ रोक दिया कि आप स्टेशन से आओ, सीढ़ी से या लिफ्ट लगी है, आप सीधा पटरी पे मेट्रो देखने के लिए नहीं आ सकते। वो चीज़ मुझे थोड़ा ठीक नहीं लगता था, क्योंकि इनका अप्रोच बहुत ही, जो गांव से लोग हैं उनको लेके ये है कि पीली रेखा के पीछे खड़े रहो, रूल्स फॉलो करो। मुझे नहीं अच्छा लगता मेट्रो, मुझे लगता है अच्छा पैदल।
आपकी कॉमेडी हमेशा सिंपल रही है, आप हमेशा बनावटी, जो जिसे बोलते हैं कि आडंबर से दूर रहे हैं, तो क्या ये कॉन्शियस एफर्ट है आपका?
हम्म हम्म I think I am very simple person, और uh, मेरा इंटेंशन बस ये है कि लोग हंसते ना उसमें दिमाग लगाना है। बहुत सारे कॉमेडियंस हैं जो बहुत एफर्ट मार रहे हैं, उनको मैं मार दूंगा खुद, क्योंकि वो बढ़िया कर ले रहे हैं। <laughs> तो कहानी ये है कि मेरा इंटेंशन ये रहता, भाई हंसो और मुझे कुछ नहीं बताना, ना मुझे कुछ संदेश देना है, ना मुझे कुछ ऐसी बातें करनी है कि समाज बदल जाए, क्योंकि समाज को बदलते बदलते मैं खुद बदल गया।
आप जब स्टैंड अप एक्ट करते हैं तो आप you know एक लिमिटेड ऑडियंस के से मुखातिब होते हैं।
हम्म हम्म
कोई ऐसा स्पेस है जो रवि गुप्ता है वो बाहर आए, वो शख्स या वो जगह कौन सी है?
मैंने ये जो मैं आपके साथ बैठा हूँ, आज ही मैंने अपने आप को एक्सप्लोर किया है और मैं खुल के आपके सामने आया हूँ, यही मैं हूँ। This is my personality, a true gentleman like that, and this is that's the meaning of the infrastructure of the definition. That's it, that's all. Whatever I want to kiss my dreams. <laughs> भाई यही है, it's it's up to the person कि अगर वो व्यक्ति है जो मुंह बना के घूम रहा है तो मैं नहीं ही बैठूंगा उसके साथ।
जी,
भाई चिल करो। और मेरे को भूख है पैसे की, जो बात है वो बात है, मैं खुल के बताना चाहता हूँ। आप ये इंटरव्यू जो फ्री में करवा रहे हो ना मुझसे, मेरा कम से कम नहीं तो आठ हज़ार का नुकसान हुआ है इस टाइम। इस आठ हज़ार रुपये में क्यों मेरे को ऐड आया था एक बिंदी की कंपनी का लगाने वाला, वो मैंने छोड़ दिया। अब मैं लिपस्टिक ऐड करूँगा। <laughs> मेरे
चलिए आठ हज़ार आपने बोला इंटरव्यू का नुकसान हो गया, तो एक स्टैंड अप कॉमेडियन कितना पैसा बना लेते हैं? मतलब चाहे आप फिगर्स ना बताएं, बट फिर भी क्या इतना पैसा कमा लेते हैं कि घर आराम से चल जाए और बीवी बच्चों को लेके आप विदेश यात्रा पे निकल सकें?
मैं एक चीज़ बताऊं, स्टैंड अप कॉमेडी या अपनी जगह है, सबका अपना तरीका है। पैसे और मोरल्स दोनों अलग चीज़ें हैं। मैं
पैसों पे,
मैं आपको एक चीज़ बताऊं, मैं कभी भी गुटखा पान मसाला का ऐड नहीं नहीं करूंगा। मेरे पास आया था इनफैक्ट एक पान मसाला बहुत बड़ा ब्रांड है, उसका ऐड आया था।
मॉरल्स के, के लिए
पैसे कम दे रहे थे वो लोग मुझे, उन्होंने बहुत कम रखा, दो तीन हज़ार पे बात फंसी हुई थी। और उनका जो मटेरियल था वो प्रीमियम नहीं था, सुपारी उनकी मसूड़े में चुभ गई थी मेरे। मुझे वो नहीं पसंद था। मुझे है कि माल बड़े, मैं पहले इस्तेमाल करूँ फिर विश्वास करूँ। मैंने शैम्पू का भी ऐड किया है तो मैंने प्रॉपर इस्तेमाल किया, खाया है शैम्पू। अगर बढ़िया शाइनी निकल रहा है माल दांत से, है मटेरियल। शैम्पू की बात भी मैं किससे कर रहा हूँ <laughs>
मैं वही बोल रहा था।
तो है, मतलब मेरे को पैसे का है कि भाई पैसे दो, कुछ भी करवा लो। क्या आपने सवाल पूछा?
मैंने सवाल पूछा कि आप <laughs> मतलब ये बात तो साफ है कि मैं आपसे जो सवाल पूछूंगा आप मुझे कहीं भी ले जाएंगे और फिर <laughs>
नहीं नहीं भाई, मैं जेन्युइन ऐसा नहीं हूँ। मैं नहीं नहीं मैं जेन्युइन ऐसा, मेरे को सोसाइटी ने बनाया, माँ बाप ने बनाया, मेरे को फोर्स कर कर के उन्होंने स्टैंड अप करवाया।
आप जेन्युइनली ऐसे हैं।
मैं मैं इंजीनियर बनना चाहता था, इलेक्ट्रोमैग्नेट इंजीनियर।
इलेक्ट्रोमैग्नेट इंजीनियर,
बाद में पता चला कोर्स है ही नहीं। मेरे को म्यूज़िक सीखने का मन था, पर मेरे को कोई भी म्यूज़िक कॉलेज मेरे को एडमिशन ही नहीं दिया। वो बोले हम बीन वीन नहीं सिखा पाएंगे। बताओ मैं क्या करूं फिर, क्या आज इंटरव्यू देना पड़ रहा है।
बीबीसी में आके।
फिलहाल आप एक स्टैंड अप कॉमेडियन हैं।
जब डॉक्टर के पास मेरा पैदा हुआ था और तीन चार साल बाद मेरे को प्रॉब्लम हो गई थी, डॉक्टर मेरे दर्द बहुत ज़्यादा होता था, तो चेकअप कराया तो डॉक्टर ने बोला इसके दिमाग में ह्यूमर निकला है।
वाह, क्या पंच लिया है आपने, क्या पंच मारा है आपने।